नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका और अपने ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में एक और बहुत बड़े राजयोग के बारे में आज हम चर्चा करेंगे, जिसका नाम है लक्ष्मी नारायण राजयोग। ये कैसे बनता है, इसका निर्माण कैसे होता है, और अगर कुंडली के अंदर इसका निर्माण हो रहा हो तो किस तरह के पॉजिटिव रिजल्ट्स ये हम लेंगे, किस तरह के शुभ प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे, किस तरह के जिंदगी के अंदर आपको अच्छे प्रभाव देखने को मिलेंगे, जिसमें ये राजयोग आपको पूर्ण रूप से फायदा देगा और वो फायदा क्या होगा, यही तमाम जानकारी मैं आपको बताने जा रहा हूं बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता देना बताना चाहता हूं लक्ष्मी नारायण राजयोग के बारे में। जो लक्ष्मी नारायण योग होता है, या हम बोल सकते हैं लक्ष्मी नारायण राजयोग, ये बुध और शुक्र की युति से बनता है। ये करीब करीब आपको 10 युति, अगर कहीं 10 कुंडली में ये राजयोग दिख रहा है तो उसमें से सिर्फ और सिर्फ एक कुंडली के अंदर ये पूर्ण रूप से निर्माण होगा, जिसमें ये राजयोग अपना 100% रिजल्ट देगा। वो इसलिए क्योंकि ये राजयोग बन तो जाता है, पर कुछ कंडीशंस फुलफिल ना होने के कारण ये नहीं बन पाता, जिसमें अपना अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाता। तो इसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे और क्या आप ऐसा कर सकते हैं कि किसी कारण ये नहीं बन पा रहा तो आप कुछ इस तरह के उपाय करें ताकि ये कहीं ना कहीं इसके शुभ परिणाम आपको देखने को मिले। तो, तो यही तमाम जानकारी मैं आपको सरल तरीके से बता जा रहा हूं। सबसे पहले मैं बता दूं, देखो ज्योतिष में आपको बहुत ही बारीकी से सिखा रहा हूं, स्टेप बाय स्टेप। अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो पे आ गए हैं और अगर आप थोड़ा बहुत भी अगर ज्योतिष के बारे में जानते हैं तो इस वीडियो को आप समझ जाएंगे, क्योंकि बहुत सरल तरीके से समझाता हूं। अगर आप ग्रहों के बारे में, भाव के बारे में नहीं समझ पाते तो फिर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इनिशियल वीडियो देख लीजिएगा, Vedic Astrology क्लास 1 से क्लास 7 तक राहुल शास्त्री के नाम से वो आ जाएंगी, ताकि आप बेसिक की चीजें समझ जाओ और फिर आप आसानी से इसको समझ पाओ। तो देखिए, यहाँ पे हम लगन कुंडली के बारे में बात कर रहे हैं, हम लगन कुंडली के बारे में ही जिक्र करते हैं। ये भी लगन कुंडली के बारे में हम जिक्र कर रहे हैं, चंद्र कुंडली को लेके नहीं, क्योंकि लगन आपका शरीर होता है, चंद्र कुंडली आपका मन होता है और लगन कुंडली सबसे महत्वपूर्ण होती है। तो यहाँ पे जो भी हम एग्जाम्पल दे रहे हैं और आगे भी देंगे वो लगन कुंडली को लेके होंगे। जहां चंद्र कुंडली की बात होगी तो मैं स्पेसिफाई कर दूंगा कि हम चंद्र कुंडली के बारे में बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए लक्ष्मी नारायण के फायदे क्या होते हैं, सबसे पहले ये समझिए, फिर हम देखेंगे कैसे निर्माण होता है। तो लक्ष्मी नारायण बुध और शुक्र की युति से बनता है। अब आप बुध जानते हैं, बुध बुद्धि है, बुध आपका व्यापार है, बुध आपकी सोच समझ है, बुध विवेक है, बुध आपकी वाणी है। और साथ ही साथ अगर आप शुक्र देखोगे तो शुक्र लक्ष्मी है, भोग विलास है, जिंदगी के अंदर तमाम सुख है, मकान, वाहन, किसी भी चीज को अगर आप भोगते हो उसके बाद जो सुख मिलता है तो वो शुक्र की वजह से होता है। तो बुध और शुक्र और दोनों आपस में मित्र होते हैं। तो जहां ये युति बैठ गई, अगर कारक होके बैठी है, निश्चित रूप से आपको ये बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। पर यहाँ पे आप सोच विचार करने वाली बात यह है कि आपको देखना है कि ये दस में से सिर्फ एक ही लोगों को ये मिल पाता है। इसके इसके विषय में भी हम चर्चा करेंगे। तो अगर कुंडली में ये युति अपना हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दे रही है तो कुछ इस प्रकार के रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि बुध और शुक्र से मिल रही है तो व्यक्ति बुद्धिमान होगा, यशवान होगा, मान सम्मान प्राप्त करने वाला होगा, जिंदगी के अंदर सम्मान मिलेगा, और क्योंकि शुक्र के भी तत्व आते हैं तो धनवान रहेगा। जिंदगी के अंदर जो उसकी इच्छा पूर्ति होगी वो सब पूर्ति होगी। और जो भी व्यक्ति अपनी जिंदगी में चाहता हो मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, मकान, जो भी उसकी इच्छा होती है, ये इच्छा पूर्ति निश्चित रूप से उसकी होती है और सुखी जिंदगी व्यक्ति व्यतीत करता है लक्ष्मी नारायण राजयोग की वजह से। ये कुछ इस तरह के रिजल्ट देखने को मिलते हैं जब बुध शुक्र अपनी युति बनाता है। बुद्धिमान होता है व्यक्ति और जिंदगी के अंदर उसकी इच्छा पूर्ति होती है। दो चीजें तो आप समझ लीजिए। अब जैसे कि हम बता रहे हैं, ये जो युति होती है ये देखने को तो आपको बहुत जगह मिल जाएगी। तो जहां भी ये युति का निर्माण हुआ, बुध और शुक्र की युति का मतलब तो समझ लीजिए लक्ष्मी नारायण योग हुआ, पर रिजल्ट सिर्फ एक को मिलेगा, वो इस वजह से क्योंकि देखो पहले तो आप ये समझ लीजिए टोटल बारह लगन होती है, जिसमें पहले नंबर की मेष राशि, दूसरे नंबर की वृषभ, तीसरे नंबर की मिथुन, चौथे नंबर की कर्क, पांचवें नंबर की सिंह, छठे नंबर की कन्या, दसवें नंबर की मकर, सातवें नंबर की तुला, आठवें नंबर की वृश्चिक, नौवें नंबर की धनु, दसवें नंबर की मकर, ग्यारहवें नंबर की कुंभ और बारहवें नंबर की मीन। तो ये टोटल बारह लगन होती है, जिसमें से मैंने सिर्फ आपको यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सिर्फ यहाँ पे पांच है। एक तुला मैंने पांच है, एक तुला मैं भूल गया, तो आप एक तुला को भी इंक्लूड कर लीजिए, तुला जो सात नंबर की होती है। तो ये टोटल छह छह लगन मैंने लिखी है, वो इस वजह से टोटल बारह लगन होती है, बट इन्हीं छह लगनों के अंदर ये युति अपना अच्छा परिणाम देगी। एक तो ये कंडीशन हुई, ये युति तभी अपना अच्छा परिणाम देगी जब इन लगनों के अंदर है। जैसे कि ये दस लिखा है, दस का मतलब ये मकर लगन की कुंडली हुई, तो जो भी नंबर लगन में होता है वो लगन होती है। तो अगर वृषभ लगन है, दो लिखा है लगन में, तीन लिखा है लगन में, मिथुन लगन है, छह लिखा है लगन में, कन्या लगन है, दस और ग्यारह, दस और ग्यारह लिखा हुआ है, या सात तुला लगन है, ये छह लगन है। और ये युति केंद्र त्रिकोण में, लाभ भाव में, धन भाव में है, यानी प्लेसमेंट अच्छा है। ये युति जैसे दसम भाव में बन रही है युति, इसी प्रकार पहले भाव में है, धन भाव में है, सुख भाव में है, पंचम भाव में है, संतान भाव में है, सप्तम भाव में है, भाग्य भाव में है, दसम भाव में है, एकादश भाव में है। इन भाव में ये युति है तो तभी ये आपको अच्छा परिणाम देगी। छह आठ बारह त्रिक भाव में या फिर तीसरे भाव में भी हो तो परिश्रम को दर्शाता है, तो इन भाव में नहीं होना चाहिए ये युति।
साथ ही साथ कुंडली के अंदर अंश बल, दोनों के बीच में अगर डिग्री डिग्री डिफरेंस पांच से कम है, यानी दोनों के बीच में एक जीरो से लेकर तीस तक की डिग्री होती है, दोनों की डिग्री डिफरेंस पांच से कम है, तो ये जो युति जितनी क्लोज होगी उतनी ज्यादा इसके अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और दोनों ही किशोर अवस्था में है, यानी बारह से अट्ठारह के बीच में ग्रह अपना अच्छा रिजल्ट देता है। जीरो से तीस डिग्री होती है, अगर बारह से अट्ठारह का मतलब पूर्ण किशोर अवस्था, वहां पे ग्रह बिल्कुल बिल्कुल पूर्ण रूप से उसमें ताकत होती है और वो बल होता है उसे अपना अच्छा रिजल्ट देने के लिए। तो दोनों की डिग्री अगर अच्छी है और दोनों के बीच में डिफरेंस कम है, तो ये चार चीजें होती हैं। तो कारक अगर है, ये लगन है, अच्छे भाव में बैठे हैं, जैसे मैंने बताया दोनों के बीच में अंश बल कम है और दोनों चौथा पूर्ण किशोर अवस्था में है, तो चार चीजें अगर ये बन रही है तो ही ये युति आपको अच्छा और पूर्ण रूप से फल दे पाएगी। तो जैसे मैंने बोला दोस्तों, ये जो लक्ष्मी नारायण योग है ये कुंडली में तो बहुत लोगों की बन जाएगा, पर इन कंडीशन को बनने का ना कारण, ये जो मैंने कंडीशन बताई ये फुलफिल ना होने के कारण ये पूर्ण रूप से अपना फल नहीं दे पाता। तो इसी वजह से अच्छा, दूसरा अगर सपोज करो ये लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है और इन लग्नों के अंदर मिल रहा है, भाव में भी अच्छे बैठे हैं पर अंश बल कम है बुध का या शुक्र का, तो आप इन ग्रहों के रतन पहन सकते हैं। जैसे बुध का रत्न पन्ना होता है, शुक्र का रत्न सफेद पुखराज, ओपल या डायमंड। तो ऐसा करने से भी घरों में थोड़ा बल आ जाता है ताकि अपना अच्छा रिजल्ट दे पाए। तो ऐसा आप समझ सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही सरल तरीके से और बहुत ही कम शब्दों में मैंने आपको बताने की कोशिश करी लक्ष्मी नारायण राजयोग कुंडली में कैसे देखा जाता है और उसके अच्छे प्रभाव कैसे देखने को मिलते हैं और कैसे लक्ष्मी नारायण राजयोग बनता है, तो क्या-क्या कंडीशन आपको देखनी है। तो जैसे मैंने बताया किस लग्नों में वो कारक होता है, भाव को भी देखिए, अंश बल को भी देखिए और डिग्री डिफरेंस को भी देखिए। तो यही तमाम चीजें जब आप देखोगे पूर्ण रूप से तो आप कैलकुलेशन निकाल पाओगे कि लक्ष्मी नारायण राजयोग जो बन रहा है कुंडली के अंदर वो आपको अच्छा फल देगा या नहीं। तो दोस्तों बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में मैंने आपको लक्ष्मी नारायण राजयोग के बारे में बताया, या हम कह सकते हैं लक्ष्मी नारायण योग के बारे में बताया। मेरी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।